तो स्वागत है आप सभी का ऑल Exam Guide Guru पर। दोस्तों आपके लिए इस वीडियो में मैं लेकर आया हूँ प्रैक्टिस टेस्ट सेट पेपर। साथ साथ दोस्तों आपके लिए इन्फॉर्मेशन भी है, दोपहर में 12 बजे से Unacademy पर मेरी Live class है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने Live class की लिंक दे दी है Unacademy पर, जो मैं लेने वाला हूँ Live class. 12 बजे वाली क्लास की लिंक पर क्लिक करके आप सभी क्लास को एनरोल कर लीजिए। आपके मोबाइल में Unacademy की एप्लीकेशन अगर पहले से ही है तो मैंने अपनी प्रोफाइल लिंक भी दे दी है। मेरी प्रोफाइल लिंक पर क्लिक करके मुझे फॉलो भी कर लीजिएगा, जिससे बाकी सभी क्लासेस में भी आप टाइम से आ सकें। दोस्तों Unacademy की एप्लीकेशन अगर आपके मोबाइल में नहीं है तो कैसे आप Unacademy की एप्लीकेशन फ्री में डाउनलोड करेंगे आपको मैं बता देता हूं, जिससे मुझसे और भी Unacademy के टॉप एजुकेटर से आप रोज़ पढ़ सकें। इसके लिए क्या करना होगा फ्री में पढ़ने के लिए Unacademy पर, सबसे पहले आपको Unacademy के गूगल प्ले स्टोर से एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है। ये एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद में इसमें फिर अपना मोबाइल नंबर डालिए, रजिस्टर्ड करिए, ओटीपी आएगा, एप्लीकेशन चालू जब हो जाएगी तो पढ़ने के लिए फ्री एग्ज़ाम सेलेक्ट करने वाले सेक्शन में आपको एसएससी एग्ज़ाम सेलेक्ट करना है। याद रखिएगा, सिर्फ और सिर्फ एसएससी एग्ज़ाम ही सेलेक्ट करना है। जैसे ही आप SSC exam, SSC non technical exam select करेंगे, आपसे वहाँ पर आपकी एप्लीकेशन को फ्री करने के लिए एक कोड मांगा जाएगा। और कोड आपको क्या डालना है, कोड डालना है AEGG, चार अक्षर का ये कोड है। ये कोड आपको एंटर करेंगे जैसे ही तो आपकी एप्लीकेशन फ्री हो जाएगी। तो इस प्रकार आप Unacademy की फ्री में एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। फिर आप मेरी सारी क्लासेस Unacademy पर पढ़ सकते हैं फ्री में। तो जो भी नए स्टूडेंट हैं एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर करिए। करेक्ट 12 बजे Unacademy पर क्लास शुरू हो जाएगी। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने 12 बजे वाली क्लास की लिंक दे दी है। चलिए तो अब हम शुरू करते हैं क्वेश्चन टेस्ट सेट पेपर। क्या स्कोर रहा ज़रूर शेयर करिएगा, अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर करिएगा प्रैक्टिस टेस्ट सेट पेपर। तो सबसे पहला प्रश्न ये रहा आपके सामने, क्वेश्चन नंबर वन क्या पूछा गया है चलिए देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन आपसे पूछा गया है, गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में किस, गांधी, गांधी जी से दक्षिण अफ्रीका में मिलने के लिए निम्नलिखित में से कौन गया था? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा गोपाल कृष्ण गोखले गांधी जी से दक्षिण अफ्रीका में मिलने के लिए गए थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सच्चाई के साथ मेरे प्रयोग माय एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ नामक पुस्तक का लेखक कौन है? तो सच्चाई के साथ मेरे प्रयोग माय एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ नामक पुस्तक जो है ये गांधी जी की पुस्तक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, सरदार वल्लभ भाई पटेल की तुलना इनमें से किससे की जाती है? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की तुलना बिस्मार्क से की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गांधी जी मानते थे कि इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो गांधी जी परिणाम और साधन दोनों न्यायोचित होना चाहिए ये मानते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जब स्वतंत्रता की माउंटबेटन योजना स्वीकार की गई उस समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? तो जब स्वतंत्रता की माउंट बेटन योजना स्वीकार की गई थी तो उस समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष ऑप्शन नंबर आचार्य जे बी कृपलानी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कैबिनेट मिशन भारत कब आया था? क्या उत्तर हो जाएगा प्रश्न के लिए? तो कैबिनेट मिशन 1946 में भारत आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। महात्मा गांधी के अनुसार भारत में, महात्मा गांधी के अनुसार संसार में सबसे शक्तिशाली बल निम्नलिखित में से कौन सा बल है? तो महात्मा गांधी जी के अनुसार संसार में सबसे शक्तिशाली बल जो है ऑप्शन नंबर राइट आंसर हो जाएगा अहिंसा का बल है। राइट आंसर हो जाएगा। महात्मा गांधी जी की कृतियों में से अत्यधिक प्रभावित थे, तो महात्मा गांधी जी किसकी कृतियों से अत्यधिक प्रभावित थे? तो लियो टॉलस्टॉय की कृतियों से अत्यधिक प्रभावित थे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रश्न है 1930 में किसकी गिरफ्तारी के कारण पेशावर की सड़कों पर उग्र प्रदर्शन हुए? तो 1930 में खान अब्दुल गफ्फार खान की गिरफ्तारी के कारण पेशावर की सड़कों पर उग्र प्रदर्शन हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन, तिरंगे को राष्ट्रध्वज के रूप में कब स्वीकार किया गया था? तो तिरंगे को राष्ट्रध्वज के रूप में जो है ऑप्शन नंबर लाहौर के कांग्रेस अधिवेशन में स्वीकार किया गया था। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय तिरंगे का पहली बार जवाहरलाल नेहरू ने कहाँ पर ध्वजारोहण किया था? तो भारतीय तिरंगे का पहली बार जवाहरलाल नेहरू ने जो है ऑप्शन नंबर बी 1929 के लाहौर में रावी नदी के तट पर ध्वजारोहण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, आज़ादी के संघर्ष के दौरान गांधी जी ने किस क्षेत्र में अवैधानिक नमक बनाया था? तो आज़ादी के संघर्ष के दौरान गांधी जी ने दांडी में अवैधानिक नमक बनाया था। सुभाष चंद्र बोस ने स्वतंत्र भारत की अंतरिम सरकार की स्थापना कहाँ पर की थी? तो सुभाष चंद्र बोस ने स्वतंत्र भारत की अंतरिम सरकार की स्थापना सिंगापुर में की थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फ्रंटियर गांधी के उपनाम से कौन संबंधित है? क्या उत्तर हो जाएगा? तो फ्रंटियर गांधी के उपनाम से ऑप्शन नंबर खान अब्दुल गफ्फार खान संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंग्रेजों द्वारा निम्न में से किस क्रांति को फांसी, किस क्रांतिकारी को फांसी सजा दी गई थी? तो अंग्रेजों के द्वारा क्रांतिकारी जिसको फांसी सजा दी गई थी वो थे ऑप्शन नंबर राजगुरु। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, 1937 में कांग्रेस ने मंत्रिमंडल बनाए थे कितने राज्यों में? तो 1937 में कांग्रेस ने मंत्रिमंडल बनाए थे, ऑप्शन नंबर राइट आंसर है 7 राज्यों में। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, 1924 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बेलगांव सत्र की अध्यक्षता किसने की थी? तो 1924 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बेलगांव सत्र की अध्यक्षता ऑप्शन नंबर महात्मा गांधी जी ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 का मुख्य कारण क्या था? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा सविनय अवज्ञा आंदोलन का मुख्य कारण जो है ऑप्शन नंबर सही उत्तर हो जाएगा 1930 में नमक पर अंग्रेजों के एकाधिकार के खिलाफ विरोध। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नौजवान भारत के, नौजवान भारत सभा किसके द्वारा स्थापित की गई थी? तो राइट आंसर हो जाएगा नौजवान भारत सभा जो है ये सरदार भगत सिंह के द्वारा स्थापित हुई थी। अगला क्वेश्चन, सन 1936 में भारतीय नागरिक स्वतंत्रता संघ की स्थापना किसने की थी? तो राइट आंसर हो जाएगा सन 1936 में भारतीय नागरिक स्वतंत्रता संघ की स्थापना जो है राइट आंसर है जवाहरलाल नेहरू ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। गांधी जी ने प्रसिद्ध दांडी यात्रा किस वर्ष की थी? क्या उत्तर हो जाएगा? तो गांधी जी ने प्रसिद्ध दांडी यात्रा 1930 में की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अपने उपन्यास आनंद मठ में बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा बंगाल में किस विद्रोह का उल्लेख किया गया है? तो अपने उपन्यास आनंद मठ में बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा बंगाल में विद्रोह जो हुआ था उसमें कोल विद्रोह, माफ़ करिएगा सन्यासी विद्रोह, क्षमा करिएगा सन्यासी विद्रोह का वर्णन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, काल क्रम बद्ध व्यवस्थित करिए, इनमें से कौन कब आया, एक समय सारणी है किसके हिसाब से? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर तीन प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, जलियांवाला बाग हादसे में कौन सा ब्रिगेडियर संबंधित था? तो राइट आंसर हो जाएगा जनरल ओडायर जलियांवाला बाग हत्याकांड में संबंधित ब्रिगेडियर था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, सीमांत गांधी किसे कहते हैं? क्या उत्तर हो जाएगा प्रश्न के लिए? तो सीमांत गांधी जो है ऑप्शन नंबर खान अब्दुल गफ्फार खान को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो भारतीय स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष option number J B Kripalani प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपने किस सत्र में पूर्ण स्वराज को अपना विशिष्ट लक्ष्य घोषित किया? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपना पूर्ण <clears throat> स्वराज को अपना विशिष्ट लक्ष्य जो है लाहौर के उन्नीस सौ उनतीस के अधिवेशन में किया था। अगला क्वेश्चन, महात्मा गांधी का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, महात्मा गांधी का जन्म पोरबंदर गुजरात में हुआ था। नेक्स्ट, हमारे संवैधानिक इतिहास में 26 नवंबर 1949 महत्वपूर्ण दिन क्यों है? तो हमारे संविधान में 26 नवंबर 1949 महत्वपूर्ण है, इस दिन संविधान अंगीकार किया गया था, इसीलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अधिमिलन प्रपत्र पर हस्ताक्षर करने वाला निम्न में से पहला व्यक्ति कौन था? तो अधिमिलन प्रपत्र पर हस्ताक्षर करने वाला पहला व्यक्ति जो है त्रावणकोर का दीवान था। राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आपका प्रैक्टिस टेस्ट सेट पेपर। अगर आपने अभी तक प्लस सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो अभी भी टाइम है, प्लस सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं Unacademy पर। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने Unacademy की क्लास का प्लस सब्सक्रिप्शन का लिंक का वीडियो, हाँ वीडियो का लिंक दे दिया है, क्लास का लिंक दे दिया है, आप प्लस सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। जब आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आप मेरा कोड यूज़ करिए AEGG, आपके लिए इंस्टेंट टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा।
प्लस सब्सक्रिप्शन की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो एक बार चेक ज़रूर कर लें। जो भी प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं ले सकते हैं, क्योंकि अभी लिमिटेड टाइम पीरियड ऑफर है, आपके लिए सिक्स मंथ का एक्सटेंशन मिल रहा है। आप मेरा पेमेंट, हाँ पेमेंट करते समय आप जो है मेरा कोड यूज़ कर सकते हैं। मेरा कोड है AEGG। ये चार अक्षर का कोड आपके लिए इंस्टेंट टेन परसेंट का डिस्काउंट दिला देगा। और ये कोड जो है Unacademy की हर कैटेगरी में एप्लीकेबल है। आप किसी भी कैटेगरी का प्लस सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, railway, SSC, bank, UPSC या अन्य कोई भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप उससे संबंधित प्लस सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। मेरा ये कोड आपके लिए हर जगह डिस्काउंट प्रोवाइड करवाएगा, AEGG। ठीक है, चलिए तो फिर मिलता हूँ मैं आपसे कितने बजे, करेक्ट बारह बजे क्लास शुरू हो जाएगी। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स की लिंक पर क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।